Hello my dear students, आज हम लोग समझेंगे natural resources को। ठीक है, ये natural resources क्या होता है और इनकी जो टाइप्स हैं, एक होते हैं renewable resources और एक होता है non renewable resources. तो हम लोग इनको देखेंगे, समझेंगे और ये जो है इससे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, डिफरेंस के रूप में पूछे जा सकते हैं, या व्हाट इज़ natural resources या what is renewable resources, give example, इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इम्पोर्टेंट है। चलिए समझते हैं ये natural resources होता है क्या है। ठीक है, तो यहाँ पे natural resources की अगर मैं बातें करूँ तो इनकी अगर natural resources are materials और कंपोनेंट्स। Natural resources जो होते हैं वो ऐसा मटेरियल्स होते हैं, ऐसा कंपोनेंट्स होता है that can be found in the environment, वो हमारे एनवायरनमेंट में पाया जाता है and are utilize by human. ये मेन बात है यहाँ पे कि इनको यूटिलाइज किया जाता है ह्यूमन के द्वारा। ठीक है, understanding the balance between renewable and non renewable resources is crucial for sustainable development. अगर हम इनकी आ, समझने लगे इनकी बैलेंस किस तरह से होता है renewable और non renewable के बीच में जो बैलेंसिंग की बात करें तो इनको अगर समझेंगे इनकी क्या इंपॉर्टेंस है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, ये जानना बहुत ज़रूरी है। वेल, तो यहाँ पे हम लोग क्या, ये जो प्रेजेंटेशन है, ये जो पीडीएफ में लाया हूँ यहाँ पे, ये एक्सप्लोर करेगा अबाउट द हमारा किसके बारे में, characteristics, uses and importance of maintaining this balance. तो यहाँ पे सबसे पहले समझेंगे कि ये renewable resources क्या होता है। तो आप यहाँ पे फिगर से, डायग्राम से देख ही रहे हो, ये एक तरह का विंड एनर्जी है। ठीक है, तो यहाँ पे renewable resources की बातें मैं करूँ तो renewable resources are those that can be replenished naturally over time. मतलब renewable resources उन्हें कहा जाता है जिसको बार बार हम रिन्यू कर सकते हैं, बार बार रीयूज कर सकते हैं, रिप्लेनिश कर सकते हैं। ठीक है, जैसे कि सोलर एनर्जी मतलब सन, वो क्या होंगे कि उनके द्वारा हम लोग उनका एनर्जी को हम लोग बारंबार यूज़ कर सकते हैं। जैसे विंड एनर्जी, ठीक है, उसको भी हम लोग बारंबार यूज़ कर सकते हैं, वो कभी ख़त्म नहीं होंगे। जैसे बायोमास, ठीक है, all this are the renewable resources. They play a vital role in reducing our carbon footprint. तो ये बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं हमारे कार्बन फुटप्रिंट को क्या होता है, रिड्यूस करने में, यहाँ तक कि क्लाइमेट को चेंज करने में भी ये बहुत मतलब इसमें रोल प्ले किया जाता है, ठीक है। The sustainable use of this resources is essential for future generation. अगर हम इनको संभाल कर रखें मतलब इन, तो इनका अगर हम यूज़ करें तो ऑब्वियसली हमारे फ्यूचर जनरेशन के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण होंगे, ठीक है, बहुत महत्व होंगे इसके, मतलब इम्पोर्टेंस होंगे। अब समझते हैं यहाँ पे नॉन renewable resources क्या होता है। मतलब इनकी जो तो non renewable resources are finite and can not be replenished. मतलब ये जो होता है फाइनाइट फिक्स होते हैं और इनको रिप्लेनिश नहीं किया जा सकता है, मतलब बार बार हम इसका यूज़ नहीं कर पाएंगे within a human time scale. Example fossils fuel such as coal, oil and natural gas. ये जो है कोयला की बात करें तो कोयला एक टाइम क्या होगा, वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। उनका अगर हम यूज़ करेंगे तो एक समय आ जाएगा कि ये क्या होगा, पूरी दुनिया से ख़त्म हो जाएगी, तो इनको फिर बाद में हम लोग यूज़ नहीं कर सकते हैं, हमारे जो फ्यूचर जनरेशन होंगे वे लोग भी यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो ये क्या हुआ कि नॉन renewable resources में आते हैं, जैसे ऑयल हुए, नेचुरल गैसेस हुए, एक टाइम आ जाएंगे जो ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। Their extraction and use contribute to environmental degradation climate. और एक बात है, अगर हम इनको एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं या इनका यूज़ करते हैं, जैसे कोयले का अगर हम यूज़ करते हैं तो ऑब्वियसली उनसे जो होता है, जो कार्बन पार्टिकल है या जो कार्बन मोनोऑक्साइड होंगे, तो ये क्या करेगा, हमारे एनवायरनमेंट को डिग्रेड कर देगा, मतलब इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन क्रिएट कर देता है। साथ में इन्वायरमेंट इसके अलावा क्लाइमेट में भी चेंजेस लाते हैं अगर हम नॉन renewable resources का यूज़ करते हैं। Making it imperative to transition towards more sustainable alternative. तो हम लोग कम से कम इसका ऑल्टरनेटिव खोजना चाहिए, ठीक है ना। तो ये इसका ऑल्टरनेटिव यही है कि हम लोग को renewable resources का उपयोग हमेशा करना चाहिए, ठीक है। तो नॉन renewable resources का यूज़ नहीं करना चाहिए, मतलब कोयले का यूज़ नहीं करना है, ठीक है। इसके जगह पे हम लोग को आ, हम लोग को सोलर विंड का यूज़ करना चाहिए, solar solar energy wind energy का यूज़ करना चाहिए, ताकि उससे जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो उससे खाना पकाना चाहिए, उससे कुकिंग पर्पस में यूज़ करना चाहिए, ठीक है। Achieving a balance between renewable and non-renewable resources is essential for sustainability. तो इसके लिए क्या होगा, अगर हम इसके बैलेंस देखें तो इनमें सस्टेनेबिलिटी बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे over reliance on non renewable resources can lead to depletion and environmental damage. अगर हम हम अगर नॉन renewable resources पर डिपेंड रहे तो उससे क्या हो सकता है कि हमारा एनवायरमेंटल डैमेज हो सकते हैं, जिसके वजह से डिप्लीशन भी हो सकता है। Emphasizing the use of renewable resources can help mitigate these impacts and promote a healthier planet. अगर हम renewable resources का मतलब यूज़ करेंगे तो इससे क्या होगा, आ, हम लोग का जो इम्पैक्ट पड़ रहा है हमारा एनवायरनमेंट को, तो उससे बचा जा सकता है और एक हेल्दियर प्लानट प्रमोट कर सकते हैं। Challenges in resource management. Managing both renewable and non-renewable resources present significant challenges. Issues such as overconsumption, pollution, resource depletion require effective policies and innovative solutions. Collaboration between government, industries and communities is crucial for sustainable resource management. तो रिसोर्स मैनेजमेंट में क्या चैलेंजेस की अगर मैं बातें करूँ, क्या चैलेंजेस हो सकता है, तो अगर हम मैनेजिंग कर रहे हैं, मैनेज कर रहे हैं, renewable हो या non renewable, इसके लिए जो भी हम लोग को प्रॉब्लम देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि मैंने कहा था आपको कि non renewable resources का यूज़ करें तो पॉल्यूशन हो सकता है, हमारे ओवर कंजप्शन के वजह से रिसोर्स का डिप्लीशन हो सकता है। तो इसके लिए गवर्नमेंट के साथ क्या होना, कोलाबोरेशन होना चाहिए, इंडस्ट्री के साथ भी कोलाबोरेशन होना चाहिए, कम्युनिटीज़ के साथ कोलाबोरेशन होना चाहिए, ताकि हम रिसोर्स को बचा कर रख सकते हैं। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा यूटिलाइज़ कर ले, ओवर कंजप्शन कर सकें, ऐसा नहीं, उससे फ्यूचर के लिए दिक्कत होगा। तो कंक्लूजन में हम लोगों ने क्या देखा कि understanding the interplay between renewable and non renewable resources is vital for achieving a sustainable future. अगर हम ये समझते हैं renewable resources क्या है, non renewable resources क्या है, तो हम ऑब्वियसली हमारे फ्यूचर को बचा सकते हैं, है कि नहीं। By prioritizing renewable option and managing non-renewable resources wisely, we can ensure a balanced ecosystem and healthier planet for generation to come. अगर हम इनमें बैलेंस ला दें, ठीक है, कि दोनों को बचा कर रखें, तो इसके से क्या होगा, हमारा जो फ्यूचर जनरेशन वो तो बचेंगे, साथ में हमारा जो प्लानट है एक हेल्दियर प्लानट को हम लोग उसको भी प्रोटेक्ट कर पाएंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है। मतलब अगर जो हमारे पास आज non renewable resources जो हैं, जैसे कि कोयले, कोयला हुआ है ना, तो इनको भी बचा कर रखना बहुत ज़रूरी है ताकि फ्यूचर के लिए। तो ये तो सभी मतलब जितना ज़्यादा मतलब हम लोग यूज़ करेंगे तो आने वाला कल क्या हो पूरा ख़त्म हो जाएगा, तो उनको बचा कर रखना भी ज़रूरी है।
और हालांकि सबसे बेस्ट है renewable resources का यूज़ करना कि वो जो होंगे वो कभी ख़त्म नहीं होंगे, कभी समाप्त नहीं होंगे। तो आपका क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन आएंगे, सिंपल सा क्वेश्चन आएगा हाँ कि renewable resources क्या होता है और non renewable resources क्या होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन दो मार्क्स के पूछे जाते हैं, ठीक है। साथ में पूछा जा सकता है कि natural resources की डेफिनेशन बतलाइए। तो ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है natural resources पे, तो प्लीज़ इसको देख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।